chattisgarh में लगातार हो रही प्रवर्तन निदेशालय, केंद्रीय जांच ब्यूरो और आयकर की रेड को लेकर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कांग्रेस मुख्यालय नई दिल्ली में प्रेसवार्ता ली। इस दौरान सीएम भूपेश बघेल ने प्रदेश में पिछले तीन, साढ़े तीन साल से चल रही कार्रवाई पर निशाना साधा। उन्होंने केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि chattisgarh के खदानों में उनके मित्रों की नजर है, लेकिन बीच में कांग्रेस की सरकार खड़ी है, इसलिए ईडी IT की रेड पड़ रही है। इतने में एक पत्रकार ने सवाल किया कि पीएम मोदी और शाह को क्या रिटर्न गिफ्ट देंगे। इस पर सीएम भूपेश बघेल ने कहा कि नवंबर में चुनाव होंगे तो उसमें पचहत्तर प्लस देंगे। प्रेस वार्ता के दौरान मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि राज्य सरकार ने पहले भी महादेव ऐप पर कार्रवाई की है। कई लोग जेल में हैं कि बेल में हैं। यदि ईडी को पकड़ना था तो जो बाहर है उसे लाना था। केवल अधिकारियों को पॉलिटिकल एंगल से ही देखा। अधिकारी का चुनाव में कैसे उपयोग कर सकें। साथ ही कहा कि भाजपा मान चुकी है कि पाटन में विजय बघेल की दाल नहीं गलने वाली है, इसलिए ईडी भेजा जा रहा है। अब और भी कार्यकर्ताओं के यहाँ जाएंगे। ईडी की कार्रवाई को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री के बयान पर सीएम बघेल ने पलटवार करते हुए कहा कि रमन सिंह पहले बताएं इंदिरा प्रियदर्शनी बैंक में किसकी रिकवरी हुई, ये रमन सिंह ने क्यों नहीं किया, चिटफंड कंपनी पर कार्रवाई क्यों नहीं हुई। साथ ही कहा कि चिरंजीव कौन सा धंधा करते थे कि संपत्ति बढ़ गई, इनकी ऐसी कौन सी कमाई है। साथ ही कहा कि प्रजातांत्रिक तरीके से प्रचार क्यों नहीं किया जाता, भाजपा को गलत तरीके से ही सरकार क्यों बनानी है, टारगेट रूप से हमला हो रहा है, ऐसे में केवल अब कोर्ट का ही रास्ता बचा है। सत्ताधारी दल के लोग राजनीतिक लाभ लेने केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग कर रहे हैं, ऐसा उन्होंने कहा।
chattisgarh में यही कोशिश हो रही है कि किस प्रकार से chattisgarh सरकार को दबाया जाए, बदनाम किया जाए, चाहे वो राजनेता हो, चाहे कार्यकर्ता हो, पार्टी के पदाधिकारी हो या फिर अधिकारी और कर्मचारी हो। ये सिलसिला शुरू होता है जुलाई 2020 से। झारखंड चुनाव में बुरी तरह से मात खाने के बाद इन लोगों ने इसकी शुरुआत की और IT ने रेड डाला। जितने भी जिसे शराब घोटाला के नाम से प्रचारित किया गया और इस शराब घोटाले में 2019-2020 में केग की report भी है, वहाँ उन्होंने जांच भी की। उसके बाद ढाई साल तक वो चुप रहे। चुनाव नज़दीक आते हुए जबकि सारे कागजात ईडी को सौंप दिया गया था और आरोप ये लगाया ईडी के द्वारा कि राज्य के खजाने को नुकसान पहुंचाया गया, जबकि उनतालीस सौ करोड़ से बढ़ के पैंसठ सौ करोड़ हुआ और आज तक के वो इक्कीस सौ अड़सठ करोड़ में से केवल 200 करोड़ के आसपास, वो भी पैतृक संपत्ति और 2018 से पहले तीसरी बात उसमें महत्वपूर्ण अभी लगातार जो कोशिश की जा रही है कि धान में भी, पैडी में भी स्कैम हुआ, सारे राइस मिल में छापा डाले गए <clears throat> IT के द्वारा। अब ईडी धीरे घुसेगी। तकलीफ उनको ये है कि किसानों के 107 लाख मीट्रिक टन जो धान है वो मिलिंग कैसे हो गया। अभी तक होता यह था कि धान बाहर में पड़े रहते थे, जैसे मध्य प्रदेश की खबरें आती है कि गेहूं बाहर में खड़ा पड़ा हुआ है और सड़ गया। chattisgarh में खबरें आती थी कि धान खुले में पड़ा हुआ है, भीग गया, सूख गया और सड़ गया। वो सारे नुकसान हमने बचाए, उनको हो गई परेशानी, अब उसमें घुसे हुए।
सरकार के खिलाफ, तो क्या कांग्रेस के लोग chattisgarh में प्रदर्शन करेंगे केंद्र सरकार के खिलाफ? आप दिल्ली आके प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं।
क्यों दिल्ली में नहीं कर सकता?
सर, वहाँ प्रदर्शन करेंगे chattisgarh में?
प्रदर्शन की जरूरत ही नहीं है। जनता जान चुकी है कि भारतीय जनता पार्टी कहीं नहीं है मैदान में, chattisgarh में तो बिल्कुल नहीं है। और जितने भी कार्रवाई कर रहे हैं उससे लोग, चाहे उद्योगपति हो, व्यापारी हो, अधिकारी हो, कर्मचारी हो, राजनेता हो, कार्यकर्ता हो, ये सब भारतीय जनता पार्टी कलई खुल चुकी है। ये जितना करेंगे उतना उनको नुकसान होगा।
बघेल सर, बघेल सर, आप कह रहे हैं कि ईडी और आईटी चुनाव लड़ रही है, बीजेपी उनको आगे कर रही है, लेकिन बीजेपी के नेता कह रहे हैं कि वो प्रधानमंत्री मोदी के चेहरे पे चुनाव मैदान में उतर रहे हैं, तो आपके खिलाफ कौन चेहरा है वहां?
हाँ, तो इतना भाई अरुण साव जी के बयान आप देखेंगे, अब मोदी जी की बात नहीं करते, वो बुलडोजर की बात करते हैं, योगी जी की। तो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को विश्वास नहीं है मोदी जी की लोकप्रियता पर। अब वो योगी जी के सामने कर रहे हैं। मध्य प्रदेश में देखिए बुलडोजर चला रहे हैं। अरुण साव जी वहां प्रदेश अध्यक्ष, वो कहते हैं हम बुलडोजर चलाएंगे, मतलब मोदी जी के।
Bureau report, grand ACN news.